अगामी लोकसभचनाओं के लेकर राजमतिक दलों में हल चल बढ़ गई है इसको लेकर सबी पार्टियों ने अपनी अपनी तयारिया तेज कर दी है इस बीच माराश्च्रों में शृंदे गुट ने दो मौजुदा सांसदों के टिकेट काटे हैं जुसके बाद से ही सवाल ह उठ रहा है कि क्या उनके इस कदम से पार्टी नेताओं में नराजगी बढ़ गई है इसको लेकर क्याबिनेट मंत्री शंबूराज देसाई ने बयान देते वे कहा कि यमारी पार्टी में किसी प्रिकार की कोई भी नराजगी नहीं है जो भी कदम उठाए गए हैं वो संब पंदेद उमीदवारों के घर के लोगों को टिकेट दिया गया है अगर हेमंद पाटल की बात करे तो उनकी पत्नी को टिकेट दिया है उन्हें उनके माई के यवत माल से टिकेट दिया गया है वह इसके लावाद जब देसाई से ये पूछा गया कि नासिक और रतनागिरी स लोगसबा सीट पर शिंदे, सेना और बीजबी दोनों ही दावा करते दिख रहे हैं। इस सवाल पर दिसाई का कहना था कि हमारा दावा हमने अभी तक छोड़ा नहीं है। हमारे नासिक के मंतरी ने भी ये बात कही है। साथी हमने इसको लेकार अपने मुख्य मंतरी को भी बोला है कि नासिक हो या रतना येरिस हिंदू दुर्ग की लोगसबा सीट पार। पिछली बार हमने चिनाव लड़ा था इसलिए इस बार भी हमें ये दोनों सीट लड़नी है। ये बात हमने मुख्य मंतरी के सामने रखी है। इस बारे में फैसला लेने के लिए हमने अपने सभी अधिकार अपने नेता एक नाच शिंदे को दिया है। वो सभी वरिष्ट नेताओं से चर्चा कर इस बारे में उचित निर्णे लेंगे। इसके लाबा उद्धाव ठाकरे के बयान पर कि शिंदे सेना की जिन नेताओं को टिकेट नहीं मिल रहा है। उन्स सभी के लिए शुपसेना उद्धव ठाक्रे के दर्वाजे बंध है इस पर दिसाई ने बयान देते वे कहा कि हमारा कोई भी नेता या कोई भी कारी करता उद्धव ठाक्रे के दर्वाजे पर जाही नहीं रहा है ये खुद उद्धव ठाक्रे सिर्फ कहते दिख रहे है नमस्कार मैं हूं मानक गुपता अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेर जरूर करें और हाँ हमें सबस्क्राइब और फॉलो करना न भूलें ताकि आप देश और दुनिया की कोई खबर मिस न करें तो जुड़े रहे हमारे साथ और देखते रहे है योस 24